आज मैं आपके साथ कॉर्न स्टार्च बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि कॉर्न स्टार्च और कॉर्न फ्लावर में क्या अंतर है, तो वो भी आपको बताऊंगी।
और साथ ही साथ कॉर्न स्टार्च घर में कैसे बनाते हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। अगर आप इस सीज़न में बनाकर रख ले तो पूरे साल बिल्कुल आराम से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बनाना बिल्कुल आसान है और इस समय अगर आप बनाते हैं तो ये कम कॉस्ट में ही बनकर तैयार हो जाता है, क्योंकि बाज़ार में अभी बहुत सारी मकई आई हुई है तो आप उसके साथ में बना सकते हैं। आप चाहें तो सूखी मक्का के साथ में बनाएं या फिर आप फ्रेश भुट्टा भी ले सकते हो, उससे भी ये बहुत ही बढ़िया बनती है। मैं बना रही हूँ इसे फ्रेश भुट्टे के साथ में। मेरे को ये मिल गए थे तो मैंने तीन बड़े आकार के भुट्टे ले लिए हैं। वज़न करें तो ये लगभग डेढ़ किलो भुट्टे हैं और इसके हमें पहले दाने निकाल लेने हैं। आप चाहें अपनी सुविधा के अनुसार कैसे भी इसके दाने निकाल ले, चाकू से काट कर या फिर हाथों से। तो मैंने इस तरीके से चाकू से पूरे भुट्टे जो हैं इनके दाने निकाल लिए हैं। अब अगले प्रोसेस में हमें क्या करना है, ग्राइंडर जार लेना है यहाँ पे और इसमें हम पीस कर लेंगे भुट्टे को। थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लेंगे जिससे ये बिल्कुल बारीक पीस जाए। यहाँ पे हमें इसको जितना हो सके उतना बारीक पीस कर लेना है। ऐसा करने से आपका जो कॉर्न स्टार्च बनेगा ये थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में बनकर तैयार होगा। अगर आप इसमें ज़्यादा तंतु रख लेंगे, रेसे इसके ज़्यादा रह जाएंगे तो कॉर्न स्टार्च की जो मात्रा है वो कम बनकर तैयार होगी। इसलिए आप इसको हो सके जितना बारीक पीस ले। उसके बाद में आपको ये इस तरह से करना है, एक बर्तन के ऊपर छलनी रखकर कपड़ा लगाएंगे और फिर हम इसके ऊपर से इसको खाली कर लेंगे। तो पहले मैं क्या करती हूँ, पहले पूरी जो मक्का है उसको पीस लेती हूँ, उसके बाद में अगला प्रोसेस करेंगे। जार को इस तरीके से खाली करने के बाद में जार में पानी डाल लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे पानी भी लगेगा और पानी को हम इस तरह से इकट्ठा करके रख लेंगे साइड में। और अब जो ये कपड़ा लिया है हमने, इसको बिल्कुल इस तरीके से जैसे पोटली बनाते हैं ना उस तरीके से इसको हम बना लेंगे। और इसमें जितना भी पानी है, मक्का का जो रस है वो पूरा हमें इस तरीके से निचोड़ कर निकाल देना है। ये देखिए इस तरीके से इसको दबाकर पूरा अच्छे से निकाल लेंगे। जब आपको लगे इसमें से पानी नहीं निकल रहा है तो आप इस पोटली को इस तरीके से पानी के अंदर रखें और इसको आप क्या करें, खोलकर और चम्मच से बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद में क्या है, इसमें जितना भी जैसे इसका पेस्ट होगा ना वो पूरा पानी के साथ में निकल कर आ जाएगा। तो यहाँ पे आप पानी डाल डाल कर इसका पूरा जो मक्का का रस है वो निकाल लें, इस तरीके से निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैंने दो बाउल में निकाल लिया है। अब इसके अंदर जो भी बचा है ये पूरे मक्का के रेसे हैं। अब ये कुछ काम के नहीं है, क्योंकि इसमें अगर आप कुछ भी बनाएंगे तो उसका स्वाद नहीं आएगा, इसलिए इसको आप फेंक दें, ये फालतू हैं। अब आप ये देखिए ये बिल्कुल गाढ़ा है, जैसे दूध होता है ना भैंस वगैरह का, उस तरह का ये गाढ़ा बनकर तैयार हुआ है। एक में थोड़ा सा पतला है क्योंकि इसमें हमने पानी मिक्स कर करके बाद में निकाला था, तो ये थोड़ा सा पतला है। आप चाहें तो मिक्स करके दोनों को बराबर रख सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से आप इस पर ढक्कन लगाकर इसको कम से कम छः से सात घंटे के लिए रख दे या ओवरनाइट भी छोड़ सकते हो। जब आप सुबह में देखेंगे तो ये आपको इस तरह का मिलेगा। अब आपको क्या करना है, इस बर्तन को ज़्यादा हिलाना नहीं है, बिल्कुल सेफ्टी के साथ में ऐसे उठाकर इसका जितना भी पानी है ऊपर से हटा देंगे। अब इस पानी के बाद में आप देखेंगे इसमें जो है येलो निकलेगा, जैसे मक्का का आटा होता है ना, उस तरह का इसका ये येलो वाला जो पोर्शन है इसी का आटा बनता है। और नीचे जो है कॉर्न स्टार्च रह जाएगा, जितना भी इसके अंदर स्टार्च है वो पूरा नीचे रह जाएगा। मक्का का जो आटा होता है उसको सीधा ही मक्का को पीसा जाता है दोस्तों, तो वो जो है कॉर्न स्टार्च की जगह पे काम नहीं आता है। कॉर्न स्टार्च जो होता है वो इस तरीके से बनाया जाता है। अब इस पर थोड़ा सा पानी डालकर क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जितना भी स्टार्च है इसका वो नीचे जमा हुआ है तो इसको भी हम चम्मच से पूरा अच्छे से निकाल लेंगे। ऐसा करने से जो कॉर्न स्टार्च बनेगा ना वो एकदम सफ़ेद कलर का बनेगा, जैसे आप बाजार से लेकर आते हैं उसी तरह का ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे पूरा हम चम्मच की सहायता से निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमें दूसरे बाउल का भी थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे हम दोनों बाउल का एक जगह कर लेते हैं क्योंकि इसकी क्वांटिटी अब कम हो गई है। और इसमें हम एक दो गिलास पानी और डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद में इस पर वापस से हमें ढक्कन लगाकर कम से कम छः घंटे के लिए और छोड़ देना है। छः घंटे के बाद में आप देखेंगे आपको ये इस तरह का मिलेगा। अब ये बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो चुका है, इसमें जितना भी येलो पोर्शन था वो बिल्कुल नहीं दिखेगा, वो पानी के साथ पार हो जाएगा। और आप इस तरीके से जो कॉर्न स्टार्च है वो पूरा आपको नीचे मिल जाएगा। मैंने तीन घंटे में इसका पानी एक बार और बदल दिया था, जिससे कि इसमें जितना भी पीला पीला पोर्शन था ना वो पूरा हट गया है इसका। और अब ये बिल्कुल साफ़ है, तो अब इसमें और रखने की ज़रूरत नहीं है। अब जितना भी ये बचा है इसको इस तरीके से किसी प्लेट या थाली में रख देंगे और इसको पूरा फैला देंगे अच्छे से और इसको सूखने के लिए रख देंगे। इसको आपको धूप में सुखाने की ज़रूरत नहीं है, ये छाँव में भी अच्छे से सूख जाता है फ़ैन के नीचे। और बीच में एक दो बार इस तरीके से मिला देंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके बताना आपने भी कभी इस तरह से कॉर्न स्टार्च बनाया है क्या घर पे, और आज की हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अब ये सूख कर बिल्कुल तैयार है और रखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हमें इसको बनाने के लिए दो रात और एक दिन का टाइम लगा है, इतने में ये बनकर तैयार हो गया है। और एक बात और बता दूं दोस्तों, यहाँ पे अगर आप इसे फ्रेश भुट्टे से बना रहे हैं ना तो उसमें इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम बनती है। अगर आप सूखे हुए मक्का के दाने से इसे बनाकर तैयार करोगे तो क्वांटिटी में थोड़ा सा अंतर आ जाएगा, क्योंकि जो इसका स्टार्च वाला भाग होता है ना कच्चे भुट्टे का, वो आधा मक्की के अंदर ही रह जाता है निकालते समय। इसलिए आप चाहे तो सूखे मक्का से भी बना सकते हो, बस उसको आपको कम से कम छः सात घंटे के लिए पानी में भिगोना होगा और फिर जो प्रोसेस है वो सेम रहेगा। तो यहाँ पे हमने इसको ग्राइंडर जार में पीस कर निकाला है, तो ये बिल्कुल फाइन सा हो गया है दोस्तों।
तो दोस्तों आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपको ये हेल्पफुल लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी इस रेसिपी का फ़ायदा उठा सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।